Hello my dear students, welcome to Shinde's chemistry techniques. देखिए, कल हम लोगों ने ट्वेल्थ का नया चैप्टर स्टार्ट किया है, क्या नाम है उसका, Halogen Derivatives. तो उसमें देखिए देखो मैंने एक आपको उसका इंट्रोडक्शन और क्लासिफिकेशन कंप्लीट किया। तो मुझे लगता है आप सभी को क्लासिफिकेशन समझ में आ गया होगा। तो आपको वो दो टाइप में क्लासीफाई किया हुआ है। एक है आपका on the basis of hydrocarbon skeleton के बेसिस, मतलब हाइड्रोकार्बन चेन जिसको बोलते हैं, स्केलेटन मतलब चेन होता है, उस बेसिस पे किया हुआ एक। और दूसरा जो है आपका, आपका number of halogen atom attach, ठीक है ना, number of halogen atom based है, तो मोनो, डाई और पॉली ऐसा उसको करके रखा हुआ है। तो इसको अच्छे से रिवाइज के लिए बहुत ईजी है। तो पहला जो क्लासिफिकेशन जो था आपका कौन सा, on the basis of hydrocarbon skeleton, तो उसमें क्या करते हैं हम लोग, halo alkane, halo alkene, halo alkyne, halo arene. तो वही चीज़ यहाँ पर भी है अगर आप देखेंगे तो। तो नम, अ, मतलब उसमें मोनो हेलोजन को करेंगे तो उसमें वही चीज़ यहाँ पर डाल के रखी हुई है। तो दूसरा जो है वो नंबर ऑफ हेलोजन आइटम पर है, मोनो, डाई, ट्राई, टेट्रा, ऐसा कर सकते हैं उसको। और एक और क्लास में जो आपको बताया मोनो हेलोजन जो वाला था आपका, मोनो हेलोजन कंपाउंड वाला, उसमें क्या कर कर रखा उन्होंने कि अल्का हेलाइड, उसके फिर उन्होंने क्या, उन्होंने अलाइलिक हेलाइड, फिर बेंजाइलिक हेलाइड, फिर विनाइलिक हेलाइड, हेलो अल्काइन, फिर आपको, अ, हेलो अल, अ, हेलो अरीन, ऐसा वही चीज़ है उसके अंदर भी है। तो उसको करके देख लीजिए, ईजी है पूरा। अब हमको आज देखना है नॉमेनक्लेचर, देखना है अभी हमको यहाँ पर। तो अब हम देखते हैं यहाँ पर नॉमेनक्लेचर, नॉमेनक्लेचर ऑफ यहाँ पे लेते हैं Halogen Derivatives. क्या लेते हैं यहाँ पर, Halogen Derivatives, ठीक है ना, मोनो, तो Halogen Derivatives करके ले लेते हैं इसका एक ओफो, ठीक है ना, ऐसा लेना है। तो नॉमेनक्लेचर इसका देखना है। तो अब यहाँ पे देखो हम क्या करेंगे, कॉमन नेमिंग के लिए हम क्या वर्ड यूज करेंगे वो जरा ध्यान से देखिए। यहाँ पर कॉमन नेम के लिए यहाँ पे आपको क्या करना है, कॉमन नेमिंग के लिए आपको यहाँ पे यूज करना है, अ, अल्काइल हेलाइड, मतलब अल्किल हेलाइड आप लोग बोलते हैं इसको, अल्किल हेलाइड या अल्काइल हेलाइड, ठीक है ना। और आईयूपीसी नेमिंग के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखो यहाँ पर हम आईयूपीएसी नेमिंग के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, आईयूपीएसी नेम के लिए, तो आईयूपीएसी नेम के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, देख लीजिए, हेलो अल्केन वर्ड यूज करना है, हेलो अल्केन ऐसा वर्ड यूज करना है। अगर हम हेलाइड की बात करते हैं तो फ्लोरीन के लिए फ्लोराइड, क्लोरीन के लिए क्लोराइड, ब्रोमीन के लिए ब्रोमाइड और आयोडीन के लिए आयोडाइड। देखो हेलाइड और हेलो, इसके लिए मैं एक बार बता देता हूँ, फिर आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। हम हेलाइड की अगर बात करें तो क्या यूज़ करने वाले हैं हेलाइड में, क्योंकि ये प्रॉब्लम आता है बहुत से बच्चों को। अगर आप फ्लोरीन यूज़ करते हैं तो फ्लोरीन के लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पे फ्लोराइड, कौन सा वर्ड यूज़ करेंगे, फ्लोराइड। क्लोरीन के लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे क्लोराइड, ओके, ब्रोमीन के लिए हम यहाँ पे यूज करेंगे ब्रोमाइड। क्या यूज करेंगे? ब्रोमाइड, ठीक है ना। आयोडीन के लिए हम यहाँ पे यूज करेंगे आयोडाइड। ओके, तो ये हेलाइड्स हो गया। अब मैं हेलो का भी बताता हूँ, हेलो में कैसे यूज करना है भी आपको। आपका हेलो में देखो, फ्लोरीन अगर आपने लिया तो फ्लूरो यूज करना है, यहाँ पर क्या यूज करना है? फ्लूरो। क्लोरीन लिया अगर आपने यहाँ पर तो क्लोरो यूज करना है आपको। अगर आपने ब्रोमीन यहाँ पे लिया तो आपको यूज करना है यहाँ पर ब्रोमो। आयोडीन आपने यहाँ पे लिया तो आयोडो, ये ऐसा आपको यूज करना है, देख लीजिए। तो कॉमन नेमिंग के लिए कौन सा वर्ड है? अल्काइल हेलाइड या अल्किल हेलाइड, दोनों बोल सकते हैं, क्योंकि अब हमारे यहाँ पे स्टेट बोर्ड में अल्किल बोला जाता है और सीबीएसई में मतलब एनसीईआरटी में इसको अल्काइल बोलते हैं, ठीक है। तो अल्किल हेलाइड और आईपीसी में हेलो अल्केन। तो मैंने हेलाइड और हेलो का जो था पूरा क्लियर कर दिया है। तो हेलाइड में फ्लोरीन को फ्लोराइड, क्लोरीन को क्लोराइड, ब्रोमीन को ब्रोमाइड, आयोडीन को आयोडाइड। हेलो में देखो फ्लोरीन को फ्लोरो, क्लोरीन को क्लोरो, ब्रोमीन को ब्रोमो, आयोडीन को आयोडो, ऐसा यूज करना है, देख लीजिए आ जाएगा ये। तो ऐसा आपको ये, तो मैं भी कुछ एग्जाम्पल्स अब लेना स्टार्ट करता हूँ इसके। तो हम आज नॉमेनक्लेचर कंप्लीट करने वाले हैं हम लोग, ठीक है ना। देखिए जरा अभी, अब मैंने यहाँ पे लिया फर्स्ट एग्जाम्पल, देखो मैंने यहाँ पे लिया सी एच थ्री, अब लिया सी एल। ज़्यादातर हेलोजन में क्लोरीन और ब्रोमीन का यूज ज़्यादा करते हैं। तो अभी देखो कॉमन नेमिंग के लिए यहाँ पर अल्किल हेलाइड, अल्किल क्या है? मिथिल, तो हमने लिखा है यहाँ पे मिथिल, मिथिल क्लोराइड, ये देखो बन गया कॉमन बन गया अल्किल हेलाइड से मिथिल क्लोराइड बन गया। अब आईपीसी नेमिंग के लिए हेलो अल्केन, हेलो क्या है? क्लोरीन को क्या लिखेंगे? क्लोरो, तो यहाँ पे लेकिन फर्स्ट लेटर कैपिटल होना चाहिए, तो क्लोरो और एक कार्बन उसलिए मीथेन, देखो chloro methane. Halo alkane, halo में क्या लिया? क्लोरो, और अल्केन में मीथेन। एक कार्बन होगा तो मीथेन, दो कार्बन होगा तो इथेन, तीन होगा तो प्रोपेन, चार होगा तो ब्यूटेन, पांच होगा तो पेंटेन, ऐसा आपको यूज करना है, ठीक है ना। तो देखो अल्किल हेलाइड से इसका अल्किल हो गया मिथिल और हेलाइड हो गया क्लोराइड। हेलो अल्केन, हेलो हो गया क्लोरो और अल्केन हो गया मीथेन। मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। एक और एग्जांपल लेते हैं तो आपको मैं समझाता हूँ स्लोली दूसरा एग्जांपल भी। C H three C H two, अब यहाँ पे हेलोजन चेंज करता हूँ, ब्रोमीन ले लेता हूँ। अब क्या लिखा है कॉमन नेमिंग के लिए? अल्किल हेलाइड, तो यहाँ पे हो गया इथिल ब्रोमाइड। देखो अल्किल ग्रुप्स पूरा कर लेना है आपको, हाँ, इथिल ब्रोमाइड, ये देख लीजिए, ये आपको ऐसा कर लेना है, इथिल ब्रोमाइड हो गया ना। अल्किल हेलाइड से अल्किल हो गया यहाँ पे इथिल और ब्रोमीन के लिए आएंगे ब्रोमाइड। अब हेलो अल्केन, हेलो में दो कार्बन है, मतलब हेलो में क्या है यहाँ पे ब्रोमीन है, सॉरी, तो लिखा मैंने ब्रोमो और दो कार्बन के लिए क्या लिखेंगे? इथेन, तो इसका नाम हो जाएगा ब्रोमो इथेन। लेकिन आईपीसी में फर्स्ट लेटर आपको कैपिटल रखना है, देख लीजिए। अब आते हैं थर्ड एग्जाम्पल, C H three C H two C H two, ठीक है ना। अब हम यहाँ पे लेते हैं आयोडीन ले लेते हैं, ठीक है ना। क्लोरीन ब्रोमीन है, फिर तीसरा आयोडीन है, फ्लोरीन कम यूज करते हैं, कर सकते हैं, सबके साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। एक मिनट पहले एक बार मेरे एग्जाम्पल हो जाने दिए। तो अभी देखो इसको बोलते हैं एन प्रोपिल। आपके अल्किल ग्रुप्स पूरे होने चाहिए अच्छे से, आपको कम से कम छह कार्बन तक आपको अल्किल ग्रुप तैयार करना है। Methyl, ethyl, N propyl, isopropyl, N butyl, N isobutyl, ठीक है ना, ऐसा करके चलना है आपको। Secondary butyl, secondary butyl, tertiary butyl, ठीक है ना, इस टाइप से आपको कर लेना। पेंटिल फिर करना है, हेक्सिल करना है, ऐसे सिक्स कार्बन तक आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। अगर आपको मालूम है कि नहीं, मुझे मालूम नहीं आपको अल्किल ग्रुप्स आते हैं कि नहीं, ठीक है ना, तो मुझे बताइए फिर, नहीं तो मैं इसके बाद अल्किल बता देता हूँ, ये होने का तो अल्किल, या फिर अल्किल बताऊँ पहले मैं, अल्किल ग्रुप्स कौन से हैं, तो देखते हैं, इसको पहले कर लेते हैं या फिर पहले अल्किल ग्रुप करना चाहिए, आप बताइए। तो आप लोगों को अगर आता है कि नहीं मुझे मालूम नहीं है, तो मैं एक काम करता हूँ, पहले मेरे को थोड़ा सा आपको अल्किल ग्रुप का इंफॉर्मेशन देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है ना। ये दो तीन एग्जाम्पल हो गए हैं, कोई इशू नहीं, थोड़ा अल्किल बता देता हूँ थोड़े से आपको, मैं जरा क्विक रिवाइज कर लेता हूँ उसका। उसलिए इलेवेंथ का जरा अच्छा होना चाहिए। जैसे हमने बोला कि यहाँ पे सी एच थ्री, इसको बोलते हैं हम लोग क्या, मिथिल। देखते जाए, मैं कोशिश करता हूँ उसको हो जाइए जरा जल्दी जल्दी, मिथिल, ठीक है ना। मैं पाँच तक ले लेता हूँ उसके, ठीक है ना, फाइव तक, सिक्स का आप लोग खुद तैयार कर लीजिए। मिथिल हो गया, आप देखो सेकेंड अब लेते हैं यहाँ पर C H three C H two, इसका नाम आएगा इथिल, ये हो गया इथिल ग्रुप, ठीक है ना। उसके देखो थर्ड कार्बन से देखो अब यहाँ से आपका प्रीफिक्स लगना स्टार्ट हो जाएगा, देखो C H three C H two C H two, तो इसका आ जाएगा आपका N propyl. Normal straight chain को यूज करना है, देखो स्ट्रेट चेन में, तो ये हो गया एन प्रोपिल। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर next fourth example C H three C H C H three, देखो अब यहाँ पे लिखेंगे हम लोग आइसो आइसोप्रोपिल, आइसोप्रोपिल। तो वन कार्बन मतलब मिथिल है, ये इथिल है, ये एन प्रोपिल, ये आइसोप्रोपिल। तो प्रोपिल के दो होते हैं, एन प्रोपिल और आइसोप्रोपिल, ठीक है ना। आइसो कैसे पहचानना है, देखो यहां से आपने एच निकाला तो ऐसे हाथ रखो, तो दोनों साइड अगर मिथाइल ग्रुप रहा तो आइसो, और स्ट्रेट चेन है तो आइसो नॉर्मल, ठीक है। देखते जाइए, कोशिश करते हैं पूरा इसको क्विक रीजन करके। ये इलेवन का पार्ट है actually, C H three C H two C H two C H three, देख लीजिए। अब यहां से मैंने एच निकाला, स्ट्रेट चेन बना दिया इसको एच निकाल कर, तो ये हो गया स्ट्रेट चेन के नॉर्मल आने वाला है, और टोटल कार्बन फोर, तो फोर को फिर लिखेंगे हम लोग ब्यूटिल, ऐसा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट, अब यहां पर C H three C H, ठीक है ना, और सी एच थ्री, अब यहाँ पे सी एच टू ऐसा कर दिया। देखो अब यहां से, यहां से आपका ब्रांच क्या हो रहा है, देखो दो मिथिल दिख रहा है, दिख रहा है आपको ब्रांच में दो, दो अगर मिथिल होंगे ब्रांच तो उसको बोलते हैं आइसो। देखो दो ब्रांच अगर अल्काइल ग्रुप क्या है, मिथिल है, तो क्या बोलेंगे आइसो। तो यहां पे इसका नाम हो जाएगा आइसो ब्यूटिल, ये नाम आ गया आपका, ठीक है। अब देखिए, अब देखते हैं next example, C H three C H C H two C H three. अब देखिए यहां पर, अब यहां पर सेकेंडरी आने वाला है, कैसे होगा देखो, ऐसे हाथ रखिए, दोनों साइड अगर अल्किल ग्रुप कैसा है, मिथिल होने से आइसो, मिथिल है क्या, एक साइड मिथिल है एक साइड इथिल है, इसका मतलब यहां पर आएगा सेकेंडरी, ये आएगा आपका सेकेंडरी, टोटल कार्बन फोर, तो सेकेंडरी ब्यूटिल। तो अब जरा सेकेंडरी और आइसो में डिफरेंस हो रहा है, अगर दोनों साइड अगर ब्रांच अल्काइल ग्रुप मिथिल है तो आइसो आएगा, और अगर मिथिल नहीं है तो सेकेंडरी आएगा। क्लियर आ रहा है सब समझे? अब देखो नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, C H three C H three और यहां पर आएगा आपका, ये देखो, तो यहां पे टर्शरी हाइड्रोजन रिमूव हुआ तो उसको फिर प्रीफिक्स आएगा tertiary, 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 total carbon four, तो टर्शरी ब्यूटिल, देख लीजिए बराबर है। तो ये मिथिल है, इथिल है, एन प्रोपिल, आइसो, तो आपका प्रोपिल के दो होंगे, एक नॉर्मल स्ट्रेट चेन ले आएगा, और आइसो में याद रखना है अगर दोनों ब्रांच अल्किल ग्रुप अगर मिथिल है तो आइसो आएगा। अब ये देखो स्ट्रेट है इसलिए एन ब्यूटिल, देखो यहां पर आपका देखो दोनों ब्रांच अल्किल ग्रुप मिथिल है इसलिए आइसोब्यूटिल आया। अब यहां पर देखो दोनों ब्रांच अल्किल ग्रुप मिथिल नहीं है, एक साइड मिथिल एक साइड इथिल है, तो फिर सेकेंडरी। फिर ये देखो टर्शरी हाइड्रोजन निकाला तो फिक्स, देखो टर्शरी कहीं यूज ही नहीं किया हमने अभी, टर्शरी हाइड्रोजन कहीं निकाला नहीं है। यहाँ पे प्राइमरी, यहाँ पे प्राइमरी, यहाँ पे प्राइमरी, यहाँ पे सेकेंडरी, यहाँ पर देखेंगे तो प्राइमरी, यहाँ पर प्राइमरी, यहाँ पर सेकेंडरी, टर्शरी पहली बार निकाल रहे हो इसलिए टर्शरी प्रीफिक्स आएगा। और आपको एक मैं नियो का बताता हूँ, या फिर चलो ले ही लेता हूँ पेंटाइल का भी, कोई इशू नहीं है, पेंटाइल के बताता हूँ। ये क्लियर हुआ इतने? तो इसको रिवाइज कर लीजिए ना, methyl, ethyl, N propyl, isopropyl, ठीक है ना, उसके फिर N butyl, isobutyl, secondary butyl, tertiary butyl. अब मैं पेंटिल का बताया था, फिर आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। फिर हेक्सिल का आप लोग करके देख लेना है, ठीक है ना। अब देखते हैं यहाँ पर एट हो गया, अभी देखते हैं नाइन्थ। अब देखो अभी C H three C H two C H two C H two C H two, इसका हो जाएगा आपका normal pentyl, normal pentyl, straight chain है उसके लिए। और पेंटिल का एक ओल्ड नाम होता है, उसको हम लिखते हैं क्या, नॉर्मल अमाइल भी लिख देते हैं, नॉर्मल अमाइल। सिर्फ पेंटिल का ओल्ड नेम अमील है, मतलब अमाइल है बोलते हैं इसको, ठीक है ना। ये स्ट्रेट चेन के लिए नॉर्मल आ गया। अब देखिए, अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे नेक्स्ट, अब C H three C H, देखो C H two C H two C H three. अब देखिए अब यहाँ पे ब्रांच हुआ तो दोनों साइड मिथिल ग्रुप है क्या? नहीं है, नहीं, नहीं है तो इसका मतलब यहाँ पे आएगा आपका सेकेंडरी पेंटिल, देख लीजिए, या फिर सेकेंडरी इसको बोल सकते हैं सेकेंडरी अमाइल भी बोल सकते हैं आप इसको, सेकेंडरी अमाइल, दो नाम आएंगे, ठीक है। अब यहां से आपने एच निकाला, ये आपका सेकेंडरी यहां से निकाला सेकेंडरी, क्योंकि वन टू वन टू मतलब ये स्ट्रक्चर और ये वाला स्ट्रक्चर दोनों एक ही है, सिर्फ पलटा दिया स्ट्रक्चर। ऐसा था तो हम इसको पलटा दिया तो सेकेंडरी पेंटाइल, लेकिन यहां से निकाला तो अलग बनेगा स्ट्रक्चर, लेकिन वो उसको हम जनरली कंसीडर नहीं करते हैं। तो अब देखो नेक्स्ट एग्जांपल देख लीजिए, वो भी सेकेंडरी का है लेकिन उसको कंसीडर नहीं करते जनरली। देखो यहां से एच निकाला, थर्ड पोजीशन, यहां पे सेकंड, यहां से सेकंड, तो ये सेकेंडरी पेंटाइल, मतलब ऐसा हाथ रखो दोनों साइड मिथिल नहीं है, बस खत्म, ये रूल याद रखो। इसका देखो इसका भी आपका सेकेंडरी क्या आएगा, इसका नाम भी सेकेंडरी पेंटिल ही आएगा, या फिर सेकेंडरी यहाँ पे आ जाएगा अमाइल, ऐसा हो गए। अब ये तीन हो गए और तीन स्ट्रक्चर इसके। अब देखते हैं नेक्स्ट, अब C H three C H C H three C H two C H two, hexyl के आपको बना के देख लेना है, ठीक है ना। क्या एक एक कार्बन बनाना है, बन, बन जाएगा आपसे। तो इसका आएगा आपका, देखो आप ऐसे हम यहाँ पे ऐसा करते हैं, देखो अभी हाथ रखिए आप ऐसा, दोनों साइड देखो ब्रांच अल्किल ग्रुप क्या है, मिथिल है। जब मिथिल रहेगा तो आपको याद रखना है आइसो, तो आइसो पेंटिल हो गया, या फिर इसको बोलेंगे आइसो अमाइल, ये देख लीजिए, क्लियर। अब आते हैं next C H three C H three, यहाँ पे देखिए C H two C H two three, sorry इधर इधर थ्री आएगा। तो देखो अभी टर्शरी हाइड्रोजन निकाला, टर्शरी का आया तो टर्शरी और टोटल कार्बन पांच है तो टर्शरी पेंटिल, या फिर इसको बोलेंगे टर्शरी, क्या बोलेंगे अमाइल, ये देख लीजिए, ठीक है ना। अब एक लास्ट स्ट्रक्चर देखते हैं पेंटिल का, टोटल सिक्स स्ट्रक्चर हो जाएंगे, फिर हेक्सिल के आप लोग बना के देख लीजिए। तो अब देखिए यहाँ पर सी एच थ्री, अब देखो नियो एक नया वर्ड आने वाला, नियो, नियो के लिए आपको जरा ध्यान से देखना है जरा, ये जो कंडीशन है ये नियो पेंटाइल, देखो इसमें क्वाटरनरी कार्बन आएगा, क्या है इसके अंदर क्वाटरनरी कार्बन एटम आएगा, तो ये हो जाएगा आपका नियो पेंटिल, नहीं तो इसको बोलेंगे नियो, क्या बोलेंगे अमाइल, ये देख लीजिए नियो में क्वाटरनरी कार्बन। देखो अब यहां से एच निकाल सकते थे, यहां भी निकाल सकते थे, यहां से निकाल सकते थे, ये तो इसके सिर्फ दो ही स्ट्रक्चर बनते हैं, नियोपेंटिल और नियोहेक्सिल। एक कार्बन यहां बढ़ा दो तो नियोहेक्सिल, अब बना के देखना बन जाएगा। अब तो नॉर्मल के लिए स्ट्रेट चेन है, अभी आपको पता है कि सेकेंडरी के लिए दोनों साइड मिथिल ग्रुप नहीं होना चाहिए, आइसो के लिए दोनों साइड मिथिल ग्रुप होना चाहिए, टर्शरी हाइड्रोजन निकालेंगे तो टर्शरी आएगा, और नियो के लिए क्वाटरनरी कार्बन से अटैच सी एच टू, यहां से निकाला तो पेंटिल, और एक कार्बन ऐड किया तो हेक्सिल, बस हो गया।
हो गया ना पूरा। तो ये आपके हो गए क्या, क्या हो गया अभी आपके, ये हो गए आपके पूरे अल्किल ग्रुप्स पूरे हो गए। तो अब आपका काम अभी थोड़ा आसान हो जाएगा। अब आपको जरा जल्दी जल्दी कॉमन नेमिंग बनने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि मा-, मुझे मालूम नहीं है कि अब आप लोगों को कितना आता है, ठीक है। तो मुझे अभी याद आया तो मैंने बोला ये अल्किल ग्रुप इलेवेंथ का है, इनको पता नहीं याद आता है कि नहीं, तो मैंने अपना काम कर दिया। अब मैं, आप लोगों के लिए आसान हो गया। अब देखिए ना, अब हमने एग्जाम्पल बनाया था, देखो अब यहाँ पर क्या बनाया था, देखो फर्स्ट एग्जाम्पल हमने क्या बनाया था, देखो हमने लिया सी एच थ्री, अब आपको मालूम मिथिल है और यहाँ लिख लो क्लोराइड, तो मिथिल क्लोराइड, ठीक है ना। अल्किल हेलाइड से क्या होगा, मिथिल क्लोराइड। आईपीसी में क्या हेलो अल्केन, हेलो क्या है यहाँ पे क्लोरो, तो क्लोरोमीथेन। अभी देखो जो तीन हमने जो एग्जाम्पल किया था उसको मैं रिवाइज कर रहे हैं अभी, ठीक है, ओरली कर रहा हूँ रिवाइज में। C H three C H two B R ले लिया, तो ये हो गया आपका, देखो अल्किल हेलाइड से तो इथिल ब्रोमाइड, और आईपीसी में हो गया ब्रोमो इथेन, हो गया कि नहीं। अब देखो थर्ड एग्जाम्पल हमने तीन कर लिए थे ना, देखो अब C H three C H two C H two, अब यहाँ पे ब्रोमीन ले लेते हैं, हेलोजन में दो ही ज्यादा यूज होते हैं, क्लोरीन ब्रोमीन। तो यहाँ देखो अब ये आपका एन प्रोपिल दिख रहा है, अभी मैंने सिखाया था एन प्रोपिल, क्या आएगा इसका, एन प्रोपिल ब्रोमाइड हो गया। और अब इसका आईपीसी नेम क्या होगा, अब देखो तीन कार्बन तो नंबरिंग करना है, वन टू थ्री, ये दो मैंने पढ़ा दिया था इसलिए मैंने इसको रिवाइज कर लिया था। हो गया अभी क्लियर, कोई confusion? N propyl bromide, IUPAC name देखो वन पे ब्रोमो है तो one bromo propane, sorry bromo पूरा लिखना पड़ेगा, ब्रोमो प्रोपेन हो गया। देखो वन ब्रोमो प्रोपेन, ये हो गया इसका IUPAC name. Halo alkane, halo है ब्रोमो, तो ब्रोमो अब यहाँ पे नंबरिंग करना पड़ेगा, तीन कार्बन से नंबरिंग स्टार्ट होती है, याद रखना है, थ्री कार्बन से नंबरिंग और prefix, norm common naming में प्रीफिक्स स्टार्ट हो जाता है नॉर्मल, और आईपीसी नेमिंग क्या हो जाता है, नंबरिंग स्टार्ट हो जाती है। तो वन ब्रोमो प्रोपेन आया अभी समझे। अब देखो नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं फोर्थ, अब C H three C H C H three, यहाँ पे आप डाल देता हूं मैं क्लोरीन। अब आपको मालूम है कि ये आइसो दिख रहा है, आइसो दोनों साइड ब्रांच अल्काइल ग्रुप में था, तो आइसो और तीन कार्बन, तो आइसोप्रोपिल, इसका हो जाएगा आइसोप्रोपिल, आइसोप्रोपिल क्लोराइड, ये हो गया इसका कॉमन नेम। देख लीजिए आईपीसी का नंबरिंग करना पड़ेगा अभी। देखो अभी क्लोरीन, अब यहां से भी देखो टू पोजीशन और यहां से टू पोजीशन, मतलब इसकी नंबरिंग आप कहीं से भी कर सकते हो, वन टू थ्री, या फिर यहां से कर सकते हो वन टू थ्री। तो अब इसका नाम हो जाएगा two chloro, two chloro propane, ये हो गया इसका आईयूपीएसी नेम हो गया।
बराबर कि नहीं आ रहा है समझ? अब देखते हैं नेक्स्ट अब example, C H three C H two C H two C H two C L. देखो अब ये स्ट्रेट चेन है तो कौन सा प्रीफिक्स आएगा स्ट्रेट चेन के? नॉर्मल। अब चार कार्बन, नॉर्मल ब्यूटिल अभी कराए सारे मैंने, मेरे वो पहले क्या करूँगा ना मैं, आप लोग सारे वो अल्किल ग्रुप्स को रिपीट कर लीजिए एक बार, आप लोग नोट्स बनाइए। और आप लोग क्या करना है, नोट्स लिखने चाहिए आप लोग सभी लोगों ने क्या करना चाहिए, एक रजिस्टर बनाइए। मैं पूरा ले रहा हूँ और बेफिक्र रहिए, पूरा पोर्शन करके ही छोड़ूंगा मैं ट्वेल्थ का। और इलेवेंथ भी स्टार्ट करने वाला हूँ, संडे या मंडे से मैं कर दूंगा स्टार्ट इलेवेंथ भी, ठीक है ना। तो नॉर्मल ब्यूटिल और इलेवेंथ की क्या है, सीईटी में सिर्फ नाइन चैप्टर है बस, सीईटी कितने चैप्टर से नाइन चैप्टर, कोई इशू नहीं। इलेवेंथ बहुत जल्दी कवर होने वाला है, उससे थोड़ा सा मैं रुक के स्टार्ट कर रहा हूँ इलेवेंथ। ट्वेल्थ के जो अब इस साल जो बच्चे देने वाले उनके लिए अभी आपका पोर्शन शुरू हो गया। तो ऑर्गेनिक थोड़ा सा हार्ड जाता है, फिर बाद में फिजिकल करना है, फिर इनऑर्गेनिक सबसे लास्ट में करने वाले, इनऑर्गेनिक इजी जाता है। तो देखेंगे जैसा अगर मुझे लगा आपके अगर डिमांड होगी तो हिसाब से चैप्टर हम आगे पीछे कर लेंगे। तो एन ब्यूटिल क्या है यहाँ पे, एन ब्यूटिल क्लोराइड, मतलब यहाँ पर आपका अल्किल हैलाइड से हो जाएगा N butyl chloride. IUPAC name के लिए नंबरिंग करना पड़ेगा, हेलोजन यहाँ से नजदीक है तो वन, ये हो गया आपका टू, ये हो गया आपका थ्री और ये हो गया फोर, ये नंबरिंग हो गया। तो वन पे क्लोरो है तो इसका मैं लिखूंगा one chloro, one chloro butane, ये हो गया इसका आईयूपीएसी नेम। देख लीजिए, कुछ नहीं, आपको पहले समझ लेना इसको, फिर आपको क्या करना चाहिए, आपको रफ पेज पे सारे स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेना है और अपने मन से बनाने की कोशिश करना है। पहले कॉमन नेम, फिर IUPAC name, common name IUPAC. तो इसकी कॉमन नेम के लिए कौन सा वर्ड यूज कर रहे हैं, अल्किल हैलाइड। आईयूपीएसी नेम के लिए क्या कर रहे हैं, हेलो अल्केन। ये पहले याद कर लीजिए, उसके बाद फिर प्रैक्टिस शुरू कर लीजिए, ठीक है ना। और जितने आपके टेक्स्ट बुक में जो टेबल में उतने भी आपने कर लिया तो सफिशिएंट है, मैं थोड़े से ज्यादा करा देता हूं, मैं टेंशन मत लीजिए आपको, ठीक है ना। हो गया इतना, अब मैं इसको पूरा इरेज करता हूं। अभी आपको हमको रूल वूल सब याद हो गए। अभी कॉमन नेमिंग के लिए अल्किल हैलाइड, आईयूपीएसी नेमिंग के लिए हेलो अल्केन, ठीक है ना। तो अब अपने हो गए हैं एन ब्यूटिल तक आ गए हम लोग, ठीक है। एन ब्यूटिल मतलब हमने क्या है, मिथिल क्लोराइड, इथिल, इथिल लेते हैं, प्रोपिल और ब्यूटिल पे आए, आइसोब्यूटिल, चार हो गए, पांच का अपने हो गए। अभी सिक्स्थ एग्जांपल देखते हैं यहाँ पर अभी। अब देखो यहाँ पर next example C H three C H C H three. अब आपने इसको पहचाना ये कौन सा अल्किल ग्रुप है, देख लीजिए ये आपका है सेकेंडरी है, तो यहाँ पे लगा दिया मैंने ब्रोमीन, देखो ऐसा रहता है।
आपको पहले अल्किल ग्रुप अच्छे तैयार कर लेना है, तो ये हो जाएगा आपका सेकेंडरी, तो इसका नाम आएगा सेकेंडरी, क्योंकि दोनों साइड मिथिल नहीं है ना। अगर दोनों साइड ब्रांच अल्किल ग्रुप अगर मिथिल होता है तो आइसो आता है, मिथिल नहीं तो सेकेंडरी खत्म। ये हो गया आपका secondary total carbon four, secondary butyl bromide, ये हो गया इसका कॉमन नेम। अब आते हैं इसके आईयूपीएसी नेम पर, नंबरिंग करो, हेलोजन इधर से नजदीक है तो वन टू थ्री फोर, नंबरिंग करना पहले लॉन्गेस्ट चेन से लेके नंबरिंग करना है, तो लॉन्गेस्ट चेन तो यही है इसका, इसमें तो छोटे छोटे स्ट्रक्चर, इतना इशू नहीं है इसमें। तो नंबरिंग कहाँ से करना है, जहां से आपका हेलोजन नजदीक होता है वहां से नंबरिंग करना है। तो अब इसका आ जाएगा आपका टू ब्रोमो, टू पोजिशन है तो ब्रोमीन, तो टू ब्रोमो और total carbon four, two bromo butane, halo alkane, halo halo है टू ब्रोमो, अल्केन है ब्यूटेन, आ रहा है रूल याद रखिए। अब देखते हैं next example, C H three C H, अब ध्यान ध्यान से देखिए, अब इसको ऐसा करते हैं सी एच थ्री, अब यहाँ पे मैंने सी एच टू और इधर कर दिया है सी एल। अब ये आइसो है कि सेकेंडरी आपको पहचानते आना चाहिए, ऐसा हाथ रखिए, दोनों ब्रांच अल्काइल ग्रुप क्या है यहाँ पर मिथिल है, तो मतलब आइसो आ गया, फिनिश सोचने का तरीका। और टोटल कार्बन, टोटल कार्बन कितना वन टू थ्री फोर, तो आइसोब्यूटिल और क्लोरीन है इसलिए क्लोराइड, आइसोब्यूटिल क्या हो जाएगा क्लोराइड, आइसोब्यूटिल क्लोराइड। और आईपीसी नेमिंग नंबरिंग यहां से करेंगे वन टू, आप देखो यहां भी जा सकते हैं थ्री, यहां भी जा सकते हैं थ्री, तो कहीं एक जगह जाना ही पड़ेगा थ्री। अब साइड चेन में आपका मिथिल आ गया है, तो पहले हेलो लिखिए, तो वन क्लोरो, वन पे क्लोरो है, पहले हेलो लिखिए, फिर बाद में साइड चेन टू मिथिल, ये हो गया आपका टू मिथिल, और टोटल कार्बन कितने वन टू थ्री, तो प्रोपेन, ये हो गया इसका IUPAC name, one chloro two methyl propane, देख लीजिए। अब देखते हैं यहां पर नेक्स्ट, अब अब हमको क्या करना है, देखो नेक्स्ट लेना अभी यहाँ पर एग्जांपल हमने लिया यहाँ पे C H three C H three C H three और यहाँ पे मैंने अटैच कर दिया है क्लोरीन, क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन ज़्यादा यही यूज़ करते हैं, तो क्लोरीन ब्रोमीन ज़्यादा होता है। अब देखो टर्शरी कार्बन से आपका है ये अटैच, ये देखो टर्शरी दिख रहा है, ये टर्शरी, तो टर्शरी ब्यूटिल क्लोराइड, यहाँ पे टर्शरी आ गया, टर्शरी के लिए टर्शरी कार्बन से आपका हेलोजन, मतलब टर्शरी एच निकल के क्या आ गया आपका क्लोरीन आ गया। टर्शरी एच किससे रिप्लेस हुआ, क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन किसी से तो होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग क्या, tertiary, tertiary butyl, tertiary butyl chloride, ये हो गया इसका कॉमन नेम। अब हम आते हैं इसके आईपीसी नेम, तो अब देखो लॉन्गेस्ट से लेकर करना पड़ेगा वन टू, आप इधर ही जा सकते हैं, थ्री इधर भी जा सकते हैं, आप पे डिपेंड है आपको कहाँ करना है। लॉन्गेशन है थ्री कार्बन है, तो यहाँ पे टू पे मिथिल है और टू पे क्लोरो, तो पहले हेलो लिखेंगे तो टू क्लोरो, फिर लिखेंगे हम, हम लोग साइड चेन टू मिथिल और टोटल कार्बन है थ्री प्रोपेन। ये हो गया इसका आईपीसी नेम। अब एक मैं आपको नियो का बता देता हूँ एग्जाम्पल, देख लीजिए। नेक्स्ट लेते हैं नियो का, तो आप कर सकते हैं छः हेक्सिल तक आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए कभी भी, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिया हमने देखो C H three, C H three और यहाँ पे सी एच टू, ये नियो का पहला स्ट्रक्चर है नियो का, तो नियो पेंटाइल और इसमें लगा दिया मैंने ब्रोमीन, तो इसका नाम हो जाएगा नियो पेंटिल ब्रोमाइड। और आपको मालूम है मैंने अभी पेंटिल का एक और नाम बताया था, तो इसलिए इसका एक और नाम नेम पॉसिबल है नियो अमाइल। क्या बोले इसको, नियो अमाइल, ठीक है ना, ब्रोमाइड, नियो अमाइल ब्रोमाइड, ये भी नाम पॉसिबल है। और इसका आईपीसी नेम के लिए नंबरिंग करो, ये देखो हेलोजन यहाँ से नजदीक, तो वन, ये टू, थ्री, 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 कहीं भी जा सकते हैं, कार्बन सेम है तीनों जगह पर। तो इसका नाम हो जाएगा आपका वन ब्रोमो, वन पे ब्रोमो है तो वन ब्रोमो, देखो टू पे दो मिथिल दिख रहा है, दो मिथिल, तो लिखना पड़ेगा टू कॉमा टू, दो बार उसलिए डाई आएगा, डाई ब्रोमो, सॉरी मिथिल है, two comma two di methyl, और टोटल कार्बन कितने, थ्री है, तो प्रोपेन। ये हो गया इसका आईयूपीएसी नेम, देख लीजिए इतने स्ट्रक्चर। इसके बाद मैंने क्या किया यहाँ पर ब्यूटिल या पेंटिल के सारे नहीं, सीधा एक ही लिया है, पांच छोड़ दिए, मतलब आप कर सकते देखना पेंटिल के पूरे करके देखिए, हेक्सिल तक बना के देखिए आप लोग, ठीक है ना, कर सकते हैं कि नहीं देख लीजिए, आएगा कि नहीं मुझे बताइए, ठीक है ना, इतना हो जाएगा। तो अब हम लेते हैं विनिल, लेते हैं विनिल, फिर लेते हैं अलील लेते हैं, ठीक है ना, उसके एक एक एग्जाम्पल लेते हैं। हो गया इतना, कोई कंफ्यूजन नहीं मेरे ख्याल से, है ना। चलो अब हम देखते हैं यहाँ पर, चलिए अब हम देखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट अब एंड क्या टेंथ स्ट्रक्चर। अब देखिए यहाँ पे C H two double bond C H, ये विनिल है कार्बन, विनिल, विनिल ग्रुप है, तो विनिल क्लोराइड आएगा इसका नाम, कॉमन नेम क्या आएगा इसका, विनिल, कई लोग विनाइल बोलते हैं, तो विनिल विनाइल जो बोलना है बोलिए, विनिल क्लोराइड। अब आईपीसी नेम क्या होना चाहिए, विनिल क्लोराइड। अब आईपीसी नेम सोचिए क्या हो सकता है, हम्म सोचिए, तो क्लोरोइथीन क्या बोल सकते हैं, क्लोरोइथीन, नंबरिंग करने की जरूरत दो ही तो कार्बन है, क्लोरोइथीन है ना, क्लोरोइथीन ये नाम हो जाएगा इसका आईपीसी, देख लीजिए आएगा क्या, अगर आपको लगता है ऐसा कुछ तो फिर नंबरिंग करें तो नंबरिंग भी करना कर सकते हैं, फिर वन डालना पड़ेगा, लेकिन जरूरत तो नहीं नंबरिंग की, तो वन क्लोरोइथेन ऐसा कर सकते हैं, है ना। अच्छा, अब देखते हैं यहाँ पर विनिल हो गया। अब देखते हैं C H two double bond C H, फिर सी एच टू, अब ब्रोमीन डाल देते हैं, हेलोजन बदल देते हैं। तो अब ये, ये आपका अलाइल है, तो इसको बोलते हैं allyl, allyl bromide, allyl bromide. So ये ग्रुप याद कर लीजिए, ये जो है ना C H two double bond C H, ये विनिल ग्रुप है, C H two double bond C H C H two, ये, ये है अलाइल ग्रुप, यहां से यहां तक अलाइल, तो अलाइल ब्रोमाइड, ये विनिल क्लोराइड या विनाइल क्लोराइड, जैसे आपको बोलना है बोल सकते हैं आप, ठीक है ना। तो अब देखो, अब इसकी नंबरिंग करते हैं, वन, नंबरिंग यहाँ से होना चाहिए, डबल बॉन्ड होना चाहिए। अब ये सोचना पड़ेगा, अभी यहाँ पर देखो दोनों यहाँ से, यहाँ से नहीं ले सकते, हेलोजन उधर से मैंने यहाँ से लिया। अब सोचिए इसका नाम क्या होना चाहिए, सोचिए। हम्म, अब डबल बॉन्ड ज़्यादा रिएक्टिव इससे, अगर हम इसका और देखते हैं, अगर हम लोग फंक्शन एल अगर आप लोग पढ़ेंगे फंक्शन ग्रुप, तो अल्कीन और हेलोजन तो हमेशा इसमें आते हैं, हेलोजन किसमें आते हैं आपके लेस इंपॉर्टेंट फंक्शन ग्रुप्स हैं। तो नंबरिंग इसकी यहां से होगी वन टू थ्री, तो इसका हो जाएगा थ्री ब्रोमो, थ्री ब्रोमो, क्योंकि फंक्शन ग्रुप है ना, फंक्शन ग्रुप को नंबरिंग पहले देना पड़ता है, ठीक है। ये तो साइड चेन में रहता है हमेशा। तो थ्री ब्रोमो टोटल क्या है, थ्री कार्बन है, तो प्रोप वन ईन ऐसा कर सकते हैं, या प्रोपिन भी लिख सकते हैं, मैंने एग्जैक्ट नाम लिखा है, देख लीजिए, ठीक है। अब और एक एग्जांपल ऐड करते हैं इसके अंदर, C H triple bond C, यहाँ पे लिया सी एल, चलो ऐसा लिया। टेक्स्ट बुक में सारे आपके एग्जाम्पल, तो आपको करना पड़ेगा। हम्म, सोचिए क्या होगा इसका, सोचो सोचो थोड़ा सा। तो क्लोरो एसिड, ये एसिटिलीन होता है ट्रिपल बॉन्ड, तो इसको लिखते हैं हम लोग क्या, क्लोरो एसिटिलीन, और आईपीसी नेम लिखना है, तो क्लोरो इथाइन, दो कार्बन है ना, तो क्लोरो इथाइन आएगा, ऐसा बनेगा। तो ये हो गया आपके एलिफेटिक हो गया। अब एरोमेटिक के कुछ एग्जांपल ले, ले लेता हूं मैं। अब देखो सबसे आसान ये है, अभी इसमें पहले एक हेलोजन अटैच करता हूं, जैसे अभी क्लोरो ब्रोमो आइडो फ्लोरो कुछ भी ऐड कर सकते हैं। तो क्लोरो बेंजीन, हेलो अरीन है ना, तो यहाँ पे हो जाएगा क्लोरो, क्लोरोबेंजीन। सिंगल में कोई इशू नहीं, क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन, आइडोबेंजीन, फ्लोरोबेंजीन, ये ये कॉमन नेम इसका आईपीसी नेम में ही आता है। ये कॉमन नेम भी कंसिडर करो, आईपीसी नेम दोनों यही रहता है इसका। फिर देखते हैं नेक्स्ट, अब दो आएंगे तो क्या हो जाएगा, दो में क्या करते हैं, अब समझ रहे हो, दो मैं ग्रुप सेम लेता हूँ, तो ये वन टू पोजीशन है, तो ये ऑर्थो, तो मैं इसका नाम लिखूंगा ऑर्थो, और इसका डाई सबस्ट्रेट बेंजीन का होता है ये, तो ऑर्थो मेटा पैरा, तो one two position ortho, one three meta, one four para, याद आ रहा है आपको, वन टू पोजीशन ऑर्थो। तो इसके लिखेंगे हम लोग डाई क्लोरो, क्या लिखेंगे, डाई क्लोरो बेंजीन। अगर मुझे इसका आईपीसी नहीं लिखा था नंबरिंग, तो one comma two di chloro, di chloro benzene ऐसा करना पड़ेगा इसका आईपीसी नेम, ठीक है ना। अगर डिफरेंट रहा तो उसको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में इंसर्ट करिए। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे अब लेता हूँ, मैं मेटा का ले लेता हूँ यहाँ, जैसे मैंने यहाँ पे लिया है, यहाँ पे क्लोरीन और यहाँ पे ब्रोमीन, तो पहले क्या आएगा, बी आता है कि सी आता है, क्लोरो का सी, ब्रोमो का बी, तो बी से तो वन टू थ्री, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा, इसका भी मैं लिखूंगा कॉमन नेम लिखना है तो meta, meta bromo, meta bromo chloro benzene, ये हो गया इसका कॉमन नेम। और आईपीसी नेम बनाना है तो अब नंबरिंग करनी पड़ेगी, वन ब्रोमो, क्या लिखूंगा इसका मैं, one bromo three chloro, three chloro benzene, ये हो गया इसका आईयूपीएसी नेम। देख लीजिए, आ रहा है समझ में, देख लीजिए, ऑर्थो मेटा पैरा है ना। तो इनकी अच्छे लिख लिख के प्रैक्टिस करना, देखना आप लोगों को पहले रफ में प्रैक्टिस करके फिर बाद में फेयर कर लेना, ठीक है ना। पहले समझ लीजिए, है ना, नो इसे देख के समझ लीजिए, रफ में लिख लीजिए, बाद में रफ में करेंगे फिर बाद में फेयर कीजिए, ठीक है, ऐसा आपको करना है। और एक आध दो एग्जाम्पल लेके आप उसको हम स्टॉप करने वाले हैं। फिर अभी अपना नॉमेनक्लेचर आज खत्म, अब थोड़ा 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 करके हम आगे आगे बढ़ते जाएंगे, ठीक है ना। अब देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट एग्जाम्पल, ध्यान से देखिए। अब हम क्या करते हैं यहाँ पर, अब एक एग्जाम्पल ऐसा लेने जा रहा हूँ, देखो मैं यहाँ पे लगा दिया सी एच टू ग्रुप और यहाँ पे आ, क्लोरीन ब्रोमीन, ज़्यादातर क्लोरीन या ब्रोमीन का करता है, ऐसा लगा दिया हमने। तो अब इसका नाम क्या होना चाहिए, अब सोचिए। अभी ये ग्रुप कौन सा है, रिंग और सी एच टू, बेंजाइल, क्या बोलते हैं इसको हम लोग, बेंजाइल, ये ग्रुप है, रिंग के साथ सी एच टू, तो बेंजाइल क्लोराइड, बेंजाइल क्लोराइड ऐसा रहेगा, ठीक है ना। आ रहा, इस टाइप से आपको करना है। ओके, ऑर्थोमेटा पैरा सेम हो सकते हैं या डिफरेंट, ऐसा हुआ, ठीक है ना। आप चाहो तो और थोड़ा लगाना लगा सकते हैं प्रैक्टिस के लिए अभी, और ऐसा एक पैरा का बताए तो आपको एक पैरा का एग्जाम्पल ऐड करता हूँ। यहाँ पे क्लोरीन, यहाँ पे क्लोरीन, ये पैरा है, देखो one four, one four position para होता है, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका कॉमन नेम हो जाएगा पैरा डाइक्लोरो, डाइक्लोरो बेंजीन, और इसका आईपीसी नेम होगा one comma four dichloro benzene, ये हो गया आईपीसी नेम। आईपीसी नंबरिंग आता है कॉमन नेम में ऑर्थो मेटा पैरा। तो अगर आपको ये पोजीशन याद रख लीजिए, वन टू पोजीशन अगर होगी उसको ऑर्थो बोलेंगे, वन थ्री पोजीशन है उसको बोलेंगे मेटा बोलेंगे, और वन फोर पोजीशन उसको बोलेंगे हम लोग पैरा। ये थोड़ा सा आप याद रख लीजिए, इतना प्रैक्टिस कर लिया। टेक्स्ट बुक के जितने जो उसमें टेबल जो दिया ना उतने कर, हमने उससे ज़्यादा कर लिए एग्जाम्पल्स, ठीक है ना। तो अभी आपका यहाँ पे नॉमेनक्लेचर खत्म। अब कल के लेक्चर में हम पढ़ेंगे प्रिपरेशन स्टार्ट करना है कल के मेथड से। देखो प्रिपरेशन स्टार्ट हो जाएगा, प्रिपरेशन क्या, फिर फिजिकल प्रॉपर्टी, फिर केमिकल प्रॉपर्टी। ओके चलिए, तो अभी जितने भी स्टूडेंट्स अगर मेरे इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब पहले करना है, फिर लाइक करना है, फिर इसको शेयर करना है अपने फ्रेंड सर्कल में, जहां जितने आपके दोस्त हैं उनको बताइए, दिखाइए वीडियो पसंद आता है तो उनको बोलिए वो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, उनको बोल दीजिए आप लोग, ठीक है। अब वो बोलने की जरूरत नहीं है, जिनको पसंद आता है वीडियो खुद ही वो सब्सक्राइब कर लेता है, लाइक कर लेता है, शेयर कर लेता है। लेकिन मेरा काम है बोलना, क्योंकि ऐसा बोलना क्या है, ट्रेंड है, इसके लिए हम बोल रहे हैं इसको, ठीक है ना। तो चलिए, तो आप लोग लेक्चर को एंजॉय कीजिए। चलिए बाय, मिलते हैं कल के नए लेक्चर में। ओके बेटा, चलिए बाय।